पुट ऑप्शन से आपको क्या नफ़ा या नुकसान हो सकता है, इसको डिस्क्राइब करने के लिए हम कुछ डायग्राम बनाते हैं और उस डायग्राम को हम बोलते हैं Payoff Diagrams. So put option को के नफ़ा नुकसान को दिखाने के लिए आप Payoff Diagrams बना सकते हैं। सिमिलरली कॉल ऑप्शंस के लिए भी Payoff Diagram के थ्रू हम वजाहत करते हैं कि हमें किस पॉइंट के ऊपर क्या एडवांटेज मिलने वाली है, प्रॉफिट्स मिलने वाले हैं या हमें कोई मुनाफा नहीं मिलेगा। So basically when we look at the definition of Payoff Diagram, it is the visual description of the value of a put option at the expiration based on the value of the underlying stock. So अगर हम इस पर्टिकुलर डायग्राम को देखें तो एज यू कैन सी यहाँ पे हमने हॉरिजॉन्टल एक्सिस के ऊपर stock price at expiration date को मेजर किया है और वर्टिकल एक्सिस के ऊपर आपको देखने को मिल रहा है these are the various pay offs call option के ऊपर जो आपको मुख्तलिफ पे ऑफ्स पे ऑफ्स मिलने वाले हैं, यानी कि मुनाफा मिल सकता है। नाउ इस पे आप देख सकते हैं कि ज़ीरो से लेके एक सौ तक आपको ये एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रही है और सौ के बाद फिर आपको ये एक vertical upward sloping positively sloping straight line देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि जब एक्सपायरेशन डेट नहीं आई, जब तक एक्सपायरेशन डेट नहीं आ रही और तब आपके साथ ये प्रॉमिस किया गया है ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट में कि हम सौ रुपये के ऊपर आपको ये पर्टिकुलर चीज़ बेचने वाले हैं, तो अभी उससे पहले उस कीमत के तक पहुंचने तक, एक्सपायरेशन डेट के आने तक से पहले अगर आप इस पर्टिकुलर ऑप्शन को मार्केट में एक्सरसाइज करेंगे तो आपको जो पे ऑफ है उस वो ज़ीरो मिलने वाला है। But now if the expiration date passes, expiration date हो गई, गुजर गई, आ गई, उसके ऊपर अगर आप एक्सरसाइज करते हैं अपने ऑप्शंस को तो हो सकता है कि आपने ऑप्शन के थ्रू कोई स्टॉक ली है सौ रुपये की, लेकिन मार्केट में इस वक्त उसकी कीमत एक सौ बीस रुपये थी। इन that case आपको एक स्टॉक के ऊपर बीस रुपये का मुनाफा होगा। तो जैसे हमने आपको बोला कि मैंने आपको बताया कि जो यूनिट है इसमें वो एक सौ होता है, तो आप एक यूनिट नहीं ले सकते, एक शेयर नहीं ले सकते, आपको कम अज़ कम सौ शेयर लेने हैं। तो अगर मार्केट में छः रुपये या चार रुपये एक शेयर की कीमत ऊपर चली गई है तो आप ऑटोमेटिकली छः सौ रुपये आपको फ़ायदा पहुंचेगी अगर आप एक्सपायरेशन डेट के ऊपर एक्सरसाइज कर लेते हैं ऑप्शन, और जिस कीमत पे आपने ऑप्शन को एक्सरसाइज किया है यानी कि जो स्ट्राइक प्राइस था वो लोअर है एज़ कंपेयर टू जो कि मार्केट में अभी कीमत है उस पर्टिकुलर स्टॉक का, तो इन that case आपको पर यूनिट जितना डिफरेंस है उसके हिसाब से आपको प्रॉफिट मिलेगी। और it this is how you can show this particular line कि अगर प्रॉफिट, अगर कीमत बढ़ गई है तो आपको मुनाफा होगा, और अगर एक्सपायरेशन डेट तक आपको सौ रुपये ही मिलने वाले हैं और अगर आप उससे पहले की कोई भी टाइम पीरियड के ऊपर उसको बेचेंगे तो आपको कोई पे ऑफ में कोई इजाफा नहीं मिल रहा। Pay off will be zero, you will not be able to generate any money other than at the top of what you are what you can get अगर आप एक्सपायरेशन डेट तक वेट कर लें और कीमत मार्केट में इंक्रीज कर जाए।